Everyone, welcome to the channel. आज के वीडियो में बात करने वाले एक और नई जॉब अपडेट के बारे में, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखना, क्योंकि इस वीडियो में हर एक चीज़ के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखना। और हाँ, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आप में से बहुत ऐसे लोग हैं जो वीडियो देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना, एक लाइक ज़रूर से कर देना। एनीवेज, अपडेट की बात करते हैं तो यहाँ पे जो अपडेट रहने वाली है वो एच एच ए एल में रहने वाली है। HAL में, जो कि इसका फुल फॉर्म है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, और ये इंडिया की बहुत बड़ी नवरत्न कंपनी में से एक है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी है जो कि डिफेंस के लिए वर्क करती है। तो आपको ये सब पता ही होगा। और जो ये वैकेंसी रहने वाली है वो महाराष्ट्र नासिक में रहने वाली है। तो वहाँ पे जो इनकी बहुत बड़ी हेड क्वार्टर है वहाँ पे आपकी वैकेंसी रहने वाली है। तो इसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, क्या कंडीशन रहने वाली है, फुल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं आपको बताने वाला हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको ये बता दूँ कि यहाँ पे ITI, Diploma और ग्रेजुएट, यानी कि जिन्होंने B.e B.Tech कर रखा है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो तीनों यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ITI के लिए ऑलमोस्ट सारे ट्रेड यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, Diploma के लिए सारे ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं, एंड then यहाँ पे जो B.e B.Tech है उनके लिए भी ऑलमोस्ट सारे एलिजिबल हैं ब्रांचेज। तो अगर आपको अप्रेंटिसशिप अप्लाई करना है तो ज़रूर से अप्लाई करना। अगर आप खाली बैठो, अभी आप जॉब नहीं कर रहे हो या फिर आप जॉब सर्च कर रहे हो बट नहीं मिल पा रहा है, अगर आप वन ईयर अप्रेंटिसशिप के लिए देना चाहते हो तो ज़रूर से अप्लाई करना। HAL बहुत बड़ी कंपनी है, तो यहाँ से अगर आप अप्रेंटिसशिप करोगे तो कुछ बेनिफिट ही मिलेगा। आप फ्रेशर का टैग आपका हट जाएगा, आप एक एक्सपीरियंस में काउंट होने लग जाओगे। तो अगर आपको एक यहाँ पे अप्रेंटिसशिप करनी है ज़रूर से अप्रेंटिसशिप करना। एनीवेज, हम एक एक करके पीडीएफ की तरफ चलते हैं। ये अप्रेंटिस आपकी नासिक डिवीज़न में रहने वाली है, जैसे कि मैं मैंने आपको पहले ही बता दिया था। तो इंगेजमेंट ऑफ ITI अप्रेंटिसशिप आप देख सकते हो यहाँ पे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। और यहाँ पे कौन कौन से ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपने टू ईयर का Diploma सॉरी ITI किया है तो आपको यहाँ पे stipend eight thousand five fifty rupees यहाँ पे आपको मिलने वाला है अगर आपने टू ईयर का ITI करा है। एंड then कौन कौन सा यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, तो फिटर में सबसे ज़्यादा वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। बाकी यहाँ पे tool and die die maker ये सब में है, टर्नर, मैकेनिस्ट, इन सब में इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स, बाकी और भी ब्रांचेज यहाँ पे दी गई हैं। तो ये सारी चीज़ें आप देख लेना आपने कौन से ब्रांच से अप्लाई करना है। एंड then अगर आपने वन ईयर का ITI करा है तो आप देख लेना कि ये कौन कौन से ब्रांचेज, जैसे कि यहाँ पे sheet metal works, computer operator and programming assistant, welder, stenographer, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दे रखी है। तो टोटल वैकेंसी की अगर बात करें तो यहाँ पे थ्री ट्वेंटी फाइव वैकेंसी रहने वाली है। बाकी यहाँ पे अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो अगर आपने ITI करा है one year and two year का आप अप्लाई कर सकते हो। देन आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए W W W apprenticeship in dot G O V dot in, India dot G O V dot in. Basically यहाँ पे एन ए पी एस पे आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। तो अगर आपने अभी तक एन ए पी एस पे रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो इस वेबसाइट के थ्रू आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। इस पे मैंडेटरी है, यहाँ पे आपको आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना ही है क्योंकि यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर चाहिए होगा जब आप अप्लाई करोगे। नेक्स्ट यहाँ पे अगर बात करें तो अगर आप इंडियन हो तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। एंड then यहाँ पे रिजर्वेशन भी दे रखा है कि किसको कितना परसेंट का रिजर्वेशन मिलने वाला है। बाकी अगर बात करें यहाँ पे तो अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई आपको फर्स्ट ऑफ ऑल आपको तो अप्रेंटिसशिप इंडिया पे रजिस्ट्रेशन करना है, वहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिलेगा, हंड्रेड परसेंट आपको कंप्लीट करना है अपने प्रोफाइल को। एंड then नीचे आपको यहाँ पे मिल जाएगा ये वेबसाइट, इस वेबसाइट पे आप जाके अप्लाई कर सकते हो या फिर क्यू आर कोड को स्कैन करके एक गूगल फॉर्म आपको मिलेगा, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। तो बेसिकली यहाँ पे एक गूगल फॉर्म ओपन होगा इन दोनों चीज़ से, वेबसाइट से और क्यू आर कोड से, तो उस पर आप जाके अप्लाई कर कर सकते हो। इस इससे पहले आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए एन ए पी एस पे। एंड then यहाँ पे लास्ट डेट जो रहने वाला है थर्टी फर्स्ट अगस्त तक आप अप्लाई कर सकते हो। ये लास्ट डेट है, एट अगस्त से ये अप्लाई होना स्टार्ट हो गया है। आप देख सकते हो यहाँ पे एट अगस्त से अप्लाई होना स्टार्ट हो गया है, थर्टी फर्स्ट अगस्त तक आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये था ITI वालों के लिए। ग्रेजुएशन एंड Diploma वालों के लिए है यहाँ पे अप्रेंटिसशिप, टेक, टेक्निकल ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप यहाँ पे रहने वाली है, जहाँ पे आपको stipend nine hundred sorry nine thousand यहाँ पे आपको ग्रेजुएट वालों को यहाँ पे स्टाइपेंड मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे कौन कौन अप्लाई कर सकता है तो aeronautical, computer engineer, civil, electrical, electronics and telecommunication and mechanical production और फार्मेसी। तो इतने ब्रांचेज यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने फोर ईयर का B.E B.Tech या फार्मेसी डिग्री करी है आपने तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। एंड then next की बात करें तो Diploma सेम वही ब्रांचेज रखी गई है, आप देख सकते हो सेम वही ब्रांचेज यहाँ तक सेम वही ब्रांचेज है। एंड then यहाँ पे एक लैब असिस्टेंट की अलग से दे रखी है, यहाँ पे चेंजेज हैं। बाकी यहाँ पे अगर आपने थ्री ईयर का Diploma किया है देन आप अप्लाई कर सकते हो। एंड देन यहाँ पे अगर आपने वन ईयर का Diploma किया है लैब असिस्टेंट में तो आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे आपको एट थाउजेंड रुपीज़ मिलेंगी जो Diploma कर रखे हैं। बाकी यहाँ पे टेक्निकल ग्रे, ग्रेजुएट्स के लिए नाइन है, जहाँ पे bachelor of arts, bachelor of commerce, bachelor of science, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और एस्थेटिक्स यहाँ पे रखी सब्जेक्ट आपके पास अगर है तो आप अप्लाई कर सकते हो। Bachelor of business management and application, hotel management, nursing assistant, तो इन लोगों के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी रखी गई है जो कि जनरल स्ट्रीम में आता है। तो यहाँ पे अगर आपने थ्री ईयर या फिर four year regular degree in subject से किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एंड देन सेम वही क्राइटेरिया रखी गई है। अगर आपने एन ए टी एस पे अपना रजिस्ट्रेशन किया है तो ही आप यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। तो अगर आपने अभी एन ए टी एस पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन अपना नहीं किया है, बेसिकली एन ए पी एस और एन ए टी एस में डिफरेंस होता है। एन ए पी एस पे ITI और टेंथ वाले अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ पे उनका रजिस्ट्रेशन होता है। एंड then N A T S पे ग्रेजुएट और Diploma वाले एन ए टी एस पे अप्लाई कर, करते हैं, वहाँ पे वो अपना प्रोफाइल बनाते हैं। बेसिकली ये अप्रेंटिसशिप के लिए होती है। यहाँ पे अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आपका मिल जाता है देन आपको यहाँ पे सेम वही चीज़ करना है। यहाँ पे आपको यहाँ पे फिर से क्यू आर कोड मिल जाएगा, यहाँ पे क्यू आर कोड या फिर यहाँ पे वेबसाइट दे रखी है, तो इन दोनों से आप अप्लाई कर सकते हो। फिर से यहाँ पे गूगल फॉर्म ओपन हो जाएगा जहाँ पे अपना फुल डिटेल डालोगे एंड देन वहाँ पे एक और चीज़ें डालनी होगी जो है एन ए टी एस का जो इनरोलमेंट नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर, वो वहाँ पे डालनी रहेगी। एंड देन सेम यहाँ पे डेट सेम रहने वाली है, थर्टी फर्स्ट अगस्त लास्ट डेट है एंड एट अगस्त से यहाँ पे अप्लाई होना स्टार्ट हो गया है। तो लास्ट डेट और अप्लाई डेट को डेट का आपको पता चल गया। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना, एक लाइक ज़रूर से कर देना, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर से कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।